इस वीडियो में हिटलर एवं नाजीवाद के बारे में हम लोग डिटेल्स में देखेंगे कि जर्मनी में नाजीवाद की उत्पत्ति कैसे हुई। यह पार्ट फर्स्ट वीडियो है और इसके टोटल चार पार्ट हैं, जिसका कि ये पार्ट फर्स्ट है। तो स्टार्ट करते हैं नाजीवाद से। सबसे पहले इसका परिभाषा देखते हैं कि आता कैसे है नाजीवाद और इसकी उत्पत्ति कैसे होती है। यूरोप में दो महायुद्धों के बीच महत्वपूर्ण राजनीतिक परिवर्तन आए, जिनमें सबसे विनाशकारी परिवर्तन तानाशाहों का उत्कर्ष था। दो महायुद्ध दो महायुद्ध का मतलब हुआ 1918 और उन्नीस सौ उनचालीस के उन्नीस सौ उनचालीस के बीच के समय को ये कह रहा है। दो महायुद्धों के बीच का महत्वपूर्ण समय। इस समय जो बहुत बड़ा परिवर्तन था वो था तानाशाहों का उत्कर्ष, जिसमें इटली में बेनिटो मुसोलिनी के नेतृत्व में फांसीवाद तथा एडोल्फ हिटलर के नेतृत्व में जर्मनी में नाजीवाद का उत्कर्ष ऐसे ही दो उदाहरण है। तो हम यहाँ पर नाजीवाद के बारे में पढ़ेंगे। तो नाजीवाद एक आक्रामक विचारधारा थी जिसमें राष्ट्र को सर्वोपरिता को सबसे महत्वपूर्ण माना गया। व्यक्तिगत स्वतंत्रता को राजहित के आगे त्यागने और अर्थव्यवस्था पर राज के पूर्ण नियंत्रण की बात कही गई एवं जर्मनी के विरोध हुए अन्याय का बदला लेने और जर्मनी के सम्मान और गौरव को पुनः स्थापित करने के उपाय किए गए। यही है नाजीवाद। नाजीवाद से प्रेरित क्रांति को नात्सी या नाजी क्रांति भी कहते हैं। कहीं-कहीं आपको नात्सी क्रांति दिखेगा। हिटलर के उत्कर्ष और उसके नेतृत्व में जर्मनी में नाजीवाद विचारधारा और नात्सी क्रांति के मुख्य कारण निम्नलिखित थे। तो नाजीवाद, सबसे पहले हम लोगों ने देखा कि नाजीवाद क्या है। नाजीवाद के उत्कर्ष के अब कारण देखते हैं कि ये आया कैसे। सबसे पहला कारण था गणतंत्रता की स्थापना। प्रथम विश्व युद्ध जो 1914 और 1918 के बीच में लड़ा गया था, जर्मनी की पराजय से उत्पन्न अनियंत्रित स्थिति को संभालने में शासक कैसर विलियम द्वितीय असमर्थ था। अतः प्रतिकूल स्थिति पाकर उसने त्यागपत्र दे दिया और 10 नवंबर 1918 ईस्वी को हॉलैंड भाग गया। यह है विलियम सेकंड, जो कैसर विलियम सेकंड है, जो कि 10 नवंबर 1918 को हॉलैंड भाग गया जर्मनी छोड़कर। ऐसी अव्यवस्था में समाजवादी प्रजातांत्रिक दल ने सत्ता को अपने हाथ में लेकर एक तंत्र के स्थान पर जर्मनी में गणतंत्र की स्थापना की और अपने नेता फ्रेडरिक एवर्ट को चांसलर बनाया। पहले ये राजा था, अब ये राजतंत्र खत्म हो गया और गणतंत्र इन लोगों ने स्थापित कर दिया 1918 में। 11 नवंबर 1918 ईस्वी को इस नई सरकार ने युद्ध विराम संधि पर हस्ताक्षर कर दिए। इसके बाद संविधान सभा का चुनाव हुआ तथा इसकी प्रथम बैठक 5 फरवरी 1919 ईस्वी को वाइमर नामक स्थान पर हुई। इसलिए यह संविधान वाइमर संविधान या वाइमर गणतंत्र के नाम से प्रसिद्ध हुआ। यह संविधान 10 अगस्त 1919 ईस्वी को लागू हुआ।
वाइमर संविधान के अनुसार जर्मनी में संघीय शासन व्यवस्था की स्थापना की गई तथा राष्ट्रपति को आपातकालीन शक्तियाँ प्रदान की गईं। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति को आपातकालीन शक्ति का स्रोत वाइमर संविधान से ही माना जाता है, जो कि राष्ट्रपति जो आपातकालीन शक्ति है जो राष्ट्रपति का अपने भारत में, वो यही वाइमर संविधान यानी कि जर्मनी के संविधान से ही लिया गया है। परंतु नया वाइमर गणतंत्र युद्धोपरांत जर्मनी की स्थिति संभालने में असफल रहा, अतः जनता में काफी आक्रोश था। सेकेंड जो इसका कॉज है वो है वर्साय की अपमानजनक संधि। वर्साय की संधि को generally the treaty of peace कहा गया था, जो कि अलाइड ग्रुप और जर्मनी के बीच में हुआ था, लेकिन ये पीस की ट्रीटी नहीं थी, ये वॉर की ट्रीटी थी, जो कि पूरा ये सीड डाल दिया सेकेंड वर्ल्ड वार का। प्रथम विश्व युद्ध के बाद 28 जून 1919 ईस्वी में जर्मनी में जर्मनी की नई गणतंत्र को अपमानजनक वर्साय संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर किया गया। वस्तुतः यह संधि काफी कठोर एवं आरोपित थी। वर्साय संधि द्वारा जर्मनी का अंग भंग कर दिया गया। आल्सेस लारेन का क्षेत्र फ्रांस को लौटा दिया गया तथा जर्मन क्षेत्र में स्थित सार नामक कोयले की खान को 15 वर्ष के लिए फ्रांस को दे दी गई और उस क्षेत्र का शासन राष्ट्र संघ को सौंप दिया गया। राइन नदी घाटी के क्षेत्र को सेना रहित कराने करने का निर्णय किया गया। सैनिक दृष्टिकोण से भी जर्मनी को पंगु बना दिया गया, जो जर्मनी जैसे स्वाभिमानी राष्ट्र के लिए यह उचित नहीं था। इस प्रकार वर्साय संधि से उत्पन्न और संतोष का भरपूर फायदा हिटलर ने उठाया। थर्ड जो कारण है आर्थिक संकट। इस समय जर्मन गणतंत्र के सामने भीषण समस्या आर्थिक संकट की थी। युद्ध में जर्मनी की काफी वित्तीय क्षति हुई थी। युद्ध उपरांत अनेक कल कारखाने बंद हो गए और बेरोजगारी की समस्या चरम पर पहुँच गई। आर्थिक दृष्टि से खास्ता हाल जर्मनी पर वर्साय संधि द्वारा क्षतिपूर्ति की एक बहुत बड़ी राशि लाद दी गई। इस समय वहां कृषि की दशा भी अच्छी नहीं थी। उसमें औद्योगिक नगर मित्र राष्ट्रों ने छीन लिए थे और समस्त जर्मन व्यापार नष्ट हो गया था। अतः सारे जर्मनी में अर्थव्यवस्था एवं असंतोष का वातावरण मौजूद था, जिसने हिटलर के उदय की पृष्ठभूमि का निर्माण कर दिया। अर्थ व्यवस्था, ये अर्थव्यवस्था है। थर्ड जो है, ये फोर्थ जो कारण है, क्षतिपूर्ति की कठोर शर्तें। प्रथम विश्व युद्ध के बाद क्षतिपूर्ति के रूप में जर्मनी से वसूल किए जाने वाले राशि छह अरब दस करोड़ पाउंड निश्चित की गई थी। काफ़ी बड़ी राशि है ये, परंतु इतनी बड़ी राशि का भुगतान करना जर्मनी के लिए असंभव था। इधर मित्र राष्ट्रों द्वारा भुगतान के लिए हमेशा दबाव बनाया जाता रहा, जो व्यवहारिक कदम नहीं था। पांचवा जो कारण है, साम्यवाद का बढ़ता संकट। 1917 की रूसी क्रांति का प्रभाव जर्मनी पर पड़ा। यहाँ की साम्यवादी संगठनों का निर्माण हुआ। साम्य साम्यवादियों ने वाइमर गणतंत्र को उखाड़ने एवं सर्वहारा वर्ग का अधिनायकवाद लाने का प्रयास किया। अतः जर्मनी का औद्योगिक पूंजीपति एवं जमींदार वर्ग काफी भयभीत हो गया। इस प्रकार हिटलर ने साम्यवाद विरोधी नारा देकर समाज के धनी वर्गों की सहानुभूति भी अपने पक्ष में कर लिया। और फाइनली निष्कर्ष, अतः कहा जा सकता है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी की तत्कालीन स्थिति काफी दयनीय थी। चारों ओर निराशा एवं अराजकता का वातावरण था। जर्मन जनता वैकल्पिक नेतृत्व के बारे में सोच ही रही थी कि उसे हिटलर जैसा तेजस्वी नेता मिला, जिसकी आवाज़ में जादू था और जिसके करिश्माई व्यक्तित्व में चुंबकीय आकर्षण तो था ही। जर्मन जनता से उसने खुशहाली का वादा किया था तथा राष्ट्र के गौरव की पुनर्स्थापना का वचन दिया। जर्मन जनता उसके शब्द जाल में फंसकर अपना भविष्य उसके हाथों में सौंप दिया। इस प्रकार हिटलर ने उदय की पृष्ठभूमि का निर्माण किया।